हेलो स्टूडेंट्स, welcome and नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, यानी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ITI first year वाले बच्चों के लिए, वो लेकर आए हैं। इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो उनके एग्ज़ाम से रिलेटेड है, यानी कि ITI first year के जो एग्ज़ाम चल रहे हैं चल रहे हैं, आपको पता है सभी को, आपके जो ITI first year जो है उनका ईडी यानी इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम हो चुका है। इसके बाद अब जो एनसीवीटी है या डीजीटी जो है वो आईटीआई वाले बच्चों के <clears throat> फर्स्ट ईयर वाले एग्ज़ाम जो आपके ख़त्म हो चुके हैं। अब जो डीजीटी ने अपना मन बनाया है कि जो फर्स्ट ईयर के जो थ्योरी थ्योरी डब्ल्यूसी और ईएस के जो एग्ज़ाम बाकी रह गए हैं उनको भी बहुत जल्दी करा दिया जाए। और इसी संबंध में आज का जो अपना सेशन है ये रहने वाला है, यानी आज की क्लास में अपने अपने इस बारे में बात करेंगे कि एग्ज़ाम जो ITI first year के होने वाले हैं यानी थ्योरी के, वो कब होंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे पास एक न्यूज़ पहुँची है कि जो आपके आईटीआई के फर्स्ट ईयर के जो एग्ज़ाम हैं वो एग्ज़ाम जो है वो 15 मार्च के आसपास होने की संभावना है पूरी पूरी। और इससे संबंधित जो सूचना है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो सूचना आपके साथ स्क्रीन पर है, वो उस सूचना के अंतर्गत अपने देखेंगे कि आपके एग्ज़ाम कब होंगे, कैसे होंगे और किस आधारित एग्ज़ाम आपके। तो स्टूडेंट्स, लेटर आपके सामने है। लेटर जो है उसमें आपको दिखाई दे रहा है, ये लेटर जो है आज ही का है, यानी 4 मार्च 2021 का ये लेटर है जो सात बजकर नौ मिनट पर जो है हमें मिला है। इस लेटर के अंदर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है CBT theory exam for last two year trade 2019-21 has been placed by DGT from 15 March 2021 onward, यानी कि पूरा पूरी पूरी संभावना है आपके एग्ज़ाम जो है वो 15 मार्च के आसपास करवाए जाएं। इसके लिए जो फीस जो आपकी सबमिट की जाएगी, एग्ज़ाम की फ़ीस जो ट्रेनीज की है, सभी ट्रेनीज की, उसका जो लिंक है वो 10 तारीख को ओपन कर दिया जाएगा। यानी ये लिंक ओपन होने के बाद में जो आपकी फ़ीस है वो वो फ़ीस जो है आपकी सबमिट हो जाएगी और 15 मार्च के बाद में आपकी एग्जामिनेशन जो है वो शुरू होना शुरू हो जाएंगे। अब देखो एग्जामिनेशन किस प्रकार होंगे ये मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ। आपके जो एग्ज़ाम हैं वो डेस्कटॉप स्क्रीन पर होंगे, यानी कि क्लियरली ये नोटिफिकेशन है कि आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो सीबीटी बेस्ड होंगे, यानी कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होगा, जिसमें आपके थ्योरी के, जिसमें वर्कशॉप कैलकुलेशन के और ईएस के क्वेश्चन जो है वो कंबाइंड आएंगे। किस तरीके से आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं वो मैं आज आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपके क्वेश्चन आएंगे, कैसे आपके क्वेश्चन आने वाले हैं, किस तरीके से आपका एग्जाम रहने वाला है। तो जो स्टूडेंट्स ITI first year में है वो अलर्ट हो जाएँ और तैयारी करना शुरू कर दें अपने एग्जामिनेशन की, क्योंकि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, बहुत कम टाइम है कि आपके एग्ज़ाम होने में बहुत कम टाइम बचा है। और आप लोगों को सबसे पहले आप अपने किसी नज़दीकी आईटीआई, जो आप जिस आईटीआई में पढ़ रहे हैं उस आईटीआई में आप लोग जो है प्रैक्टिस कीजिए ऑनलाइन सीबीटी टेस्ट की, कि ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ कि आपका एग्ज़ाम जो है वो किस प्रकार से होने वाला है, कितने क्वेश्चन थ्योरी के आएंगे, कितने क्वेश्चन डब्ल्यूसी के आएंगे और कितने क्वेश्चन जो है वो ईएस के आने वाले हैं। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में अंत तक, ठीक है। तो अपने देखते हैं कि कैसे आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो स्टूडेंट्स, आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है वो आपकी उसकी गाइडलाइन जो आपके सामने है उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि एग्ज़ाम किस तरीके से हो, होगा।
कितने नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आएँगे, कितना आपको टाइम मिलने वाला है और कितने टाइम में जो आपकी कितने थ्योरी के क्वेश्चन आने वाले हैं, कितने डब्ल्यू सी यानी वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के क्वेश्चन आने वाले हैं और कितने ई एस यानी कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आपके सामने एक पीडीएफ शो हो रही है, उस पीडीएफ में मैं आपको रीड करके और समझा देता हूँ कि ये पीडीएफ जो है इसके अकॉर्डिंग आपका एग्जामिनेशन होने वाला है जो 15 मार्च या इसके बाद में शुरू होगा। और ये ये जो आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है ये बिल्कुल एकदम सही इन्फॉर्मेशन है। 15 मार्च से आपके सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। लिंक में अगर आप लोग जो ये लेटर है ये डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं जो है वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट आपके सामने है कि जो C B T based exam आपका होने वाला है उस एग्ज़ाम के अंदर किस प्रकार से क्वेश्चन आपके आएंगे और कैसे कैसे आपको करना है। तो फर्स्ट पॉइंट मैं रीड कर देता हूँ। फर्स्ट पॉइंट आपको शो कर रहा है कि exam will consist of multiple choice of question. आपके जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपके मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चन आने वाले हैं। मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चन का मतलब हो गया कि टोटल जो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे वो आपके चालीस हो, हो सकते हैं या बीस हो सकते हैं, जो भी जितने भी होंगे उनमें एक जो प्रश्न होगा उसके चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे और आपको उन चारों में से किसी सही ऑप्शन का चयन करना होगा। इसके लिए आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो पूरा 180 मिनट यानी 180 मिनट और तीन घंटे का होने वाला है। और इन तीन घंटों के अंदर जो आपको एग्ज़ाम मिलेगा वो कैसे मिलेगा उसको आप लोग देखो किस तरीके से टाइम डिस्ट्रीब्यूट किया गया है वो आपके सामने है। तो आपके पास में जो टोटल तीन घंटे आपको मिले हैं उसके अंदर से 135 मिनट्स जो होंगे, 135 मिनट ढाई ओवर जो हैं वो आपको 80 से 60 क्वेश्चन के लिए मिलेंगे। जो आपके पास में टोटल देखो कैसे होंगे, आपके पास में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो हैं वो 40 होंगे थ्योरी के, थ्योरी के क्वेश्चन 40 आपके आएंगे जिनके लिए आपको 1.5 घंटे का टाइम मिलेगा। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के आपके 20 क्वेश्चन आएंगे जिसके लिए आपको 45 मिनट का टाइम मिलेगा। और वर्कशॉप कैलकुलेशन और साइंस के जो है वो भी 20 क्वेश्चन आएंगे, उनके लिए भी आपको कितना मिलेगा, 45 मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है। इसके बाद देखें अपने आगे देख लेते हैं, इस टेबल में सारा शो किया हुआ है कि किस प्रकार से एग्जामिनेशन आपका होने वाला है और कितना टाइम आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आपके सामने टेबल शो है। इस टेबल में आप लोग देखें ट्रेड थ्योरी सब्जेक्ट जो है वो आपका ट्रेड थ्योरी होगा। टाइम ड्यूरेशन की अगर बात करें तो टू ईयर ट्रेड, आप लोग जो स्टूडेंट्स हैं इलेक्ट्रीशियन और फिटर की बात की जा रही है। अभी फ़िलहाल जो इलेक्ट्रीशियन और फिटर है उन्हीं के लिए ये ये जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है ये है, यानी कि ये जो आपका गाइडलाइन है ये इलेक्ट्रीशियन और फिटर के लिए है। जो नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके ट्रेड थ्योरी के आएंगे वो चालीस आएंगे और उनके जो नंबर होंगे वो सौ नंबर के होंगे, यानी कि चालीस क्वेश्चन थ्योरी के आपके आएंगे वो सौ नंबर के होंगे और उनको करने के लिए आपको नब्बे मिनट का टाइम मिलने वाला है जो कि आपके थ्योरी के क्वेश्चन होंगे। तो सीधा सा अर्थ ये हो गया कि चालीस क्वेश्चनों को आपको करने के लिए नब्बे मिनट मिलेंगे और ये क्वेश्चन आपके सौ नंबर के होंगे। फिर सेकंड जो आपका टेस्ट होगा एक ही पेपर में होगा, अलग से कोई अलग से डे आपको नहीं दिया जाएगा। उसी पेपर में 40 क्वेश्चन खुलने के बाद उसी पेपर में पहली शिफ्ट में, यानी उसी पेपर के अंदर फर्स्ट जो आपके पास में टाइम होगा 90 मिनट जो होंगे उनमें आपके 40 क्वेश्चन चलेंगे। नेक्स्ट ये जैसे ही आपके 90 मिनट पूरे होते हैं आपके नेक्स्ट 20 क्वेश्चन खुल जाएंगे उसी उसी टाइम के अंदर, जो कि वर्कशॉप कैलकुलेशन के होंगे, और उन 20 क्वेश्चनों को आपको 45 मिनट में करना होगा। और ये क्वेश्चन जो होंगे ये 50 नंबर के होंगे। जैसे ही आपके 45 मिनट पूरे होते हैं आपका जो ये डब्ल्यूसी का पेपर है ये बंद हो जाएगा और ऑटोमेटिक जो आपका थर्ड पेपर है यानी स्किल, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का जो पेपर है वो खुल जाएगा। तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का पेपर जैसे ही आपका खुलेगा, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का पेपर जैसे ही आपका खुलता है उसके बाद में देखो आपको कैसे इस पेपर को सॉल्व करना होगा। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का जो पेपर है वो भी, उसके भी आपको जो है वो 45 मिनट मिलेंगे। 45 मिनट में आपको इस क्वेश्चन को करना होगा। टोटल क्वेश्चन होंगे 20 आपके पास और आपको 50 नंबर इस क्वेश्चन होंगे दिए जाएंगे। तो देखो टोटल कैसे एग्जाम होगा, एक ही फर्स्ट पेपर होगा आपका, पेपर एक ही होगा एक टाइम के अंदर। टोटल आपको टाइम मिलेगा 3 घंटे, 3 आवर्स मिलेंगे। उसमें से आपको 1.5 आवर के अंदर 40 क्वेश्चन थ्योरी के करने हैं। फिर जैसे ही आपका थ्योरी का एग्जाम कंप्लीट होगा ऑटोमेटिक जो है नेक्स्ट 45 मिनट के लिए आपका जो है वो 20 नंबर का एग्जाम खुलेगा वो डब्ल्यूसी का। और जैसे ही आपके ये 45 मिनट कंप्लीट होंगे अगले 45 के मिनट के अंदर आपका ईएस का एग्जाम खुल जाएगा। तो टोटल जैसे ही आपका टाइम कंप्लीट होता है, यानी कि जैसे ही आपका 180 मिनट कंप्लीट होंगे, 3 घंटे होंगे, तो 180 मिनट कंप्लीट होते ही आपका जो है वो 80 क्वेश्चन जो है वो सबमिट आपको करना होता होगा। 80 क्वेश्चन यानी कि 40 आपके थ्योरी के, 20 डब्ल्यूसी के और 20 ईएस के, इन सभी को आपको सबमिट करना होगा और आपका पेपर जो है वो सबमिट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कुछ और गाइडलाइंस है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो एग्जामिनेशन जो होगा एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और workshop calculation conduct in one go without any break, यानी कि बिना किसी रुकावट के तीनों एग्जाम एक साथ चलेंगे। पहले ट्रेड थ्योरी चलेगा, फिर बिना किसी वेट के तुरंत आपका ईएस का एग्जाम खुल जाएगा और उसी समय तुरंत आपका जो वर्कशॉप कैलकुलेशन का एग्जाम है वो खुल जाएगा। इन्होंने साफ साफ इस लाइन में लिखा है कि तीनों टेस्ट के बीच में किसी प्रकार का कोई ब्रेक नहीं दिया जाएगा, यानी कि 180 मिनट में आपके तीनों पेपर एक साथ ले लिए जाएंगे, किसी प्रकार का कोई ब्रेक आपको नहीं दिया जाएगा। ये इसने क्लियर कर दिया है इस लाइन के अंदर। नेक्स्ट आप देखेंगे कि evaluation for each subject, evaluation of each subject will be done separately, मतलब कि आपके जो प्रत्येक सब्जेक्ट है उसका जो मार्क्स होंगे, जो टाइम होगा वो आपको अलग-अलग दिया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि थ्योरी के 40 क्वेश्चन कंप्लीट होने में आप, आप लोगों के 1.5 घंटा पूरा लगेगा और अगर उससे कम भी टाइम नहीं मिलेगा और उससे ज़्यादा टाइम भी आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट ये कह रहा है ई पॉइंट के अंदर कि exam will Exam will be conduct through computer based CBT, यानी एग्ज़ाम जो होगा वो पूर्णतः जो आपको दिखाई दे रहा है कंप्यूटर बेस्ड होगा, यानी कि सीबीटी एग्ज़ाम आपका होगा। तो इसलिए आप लोगों को सबसे पहला जो काम है वो ये है कि आप लोग जो हैं इसकी तैयारी करें कि किस तरीके से इस कंप्यूटर पर जो है वो एग्ज़ाम दिया जाता है। ITI वाले बच्चे जो होते हैं उनको कंप्यूटर का ज़्यादा ज्ञान नहीं होता है, तो इसलिए पहले आप प्रैक्टिस करें कि किस तरीके से एग्ज़ाम आपको वहाँ पर जाके जो है वो अटेंड करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखें आप लोग कि जो आपका पेपर होगा वो वो कैसे होगा। सबसे पहले देखो, enter examination passcode given by the invigilator, यानी इन्विजिलेटर के द्वारा जो आपको पासवर्ड और यूज़र नेम दिया जाएगा उस पासवर्ड यूज़र नेम को लगाकर आप पहले जो अपना एग्ज़ाम है उसको स्टार्ट करेंगे, यानी स्टार्ट बटन को दबाकर एग्ज़ाम को क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। जैसे ही आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है आपको कुछ जो गाइडलाइन वहाँ पर दी जाएगी, आपको टर्म्स एंड कंडीशन दी जाएंगी, उनको आपको पढ़ना है अच्छे से। उसको कंप्लीट करने के बाद में जैसे ही एग्ज़ाम खुलता है आप लोगों को नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस दिख जाएंगे, जो एग्ज़ाम के क्वेश्चन होंगे वो दिख जाएंगे। आपने उन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है और मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से उन क्वेश्चन आपको दिखेंगे। तो ये क्वेश्चन आपको जो दिख रहे हैं इस प्रकार से होंगे, देख जैसा कि आपके सामने ये क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, एक ये क्वेश्चन है और चार इसके ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। इसी तरीके से आपको फाइनल एग्जाम में भी दिखने वाला है। एक क्वेश्चन दिखेगा, उसके आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे। इन चार ऑप्शन में से आपको ये जो गोला दिखाई दे रहा है इसमें से किसी एक गोले पर टिक करके आपका सही आंसर आपको देना है। जैसे ही आप लोग सही आंसर देंगे ये क्वेश्चन आपका जो है ये किस तरीके से हो, हो जाएगा मैं आपको बता देता हूँ आगे थोड़ा चल के अपने। जैसे ही आप लोग यहाँ अपना आंसर देंगे तो आंसर देते ही आप सभी को कुछ इस प्रकार से नीचे इस क्वेश्चन इन, इस पेपर के अंदर यहाँ पर साइड में बिल्कुल यहाँ पर नेक्स्ट बटन दिया होगा। नेक्स्ट का मतलब होता है कि आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ तो आप नेक्स्ट करके आगे वाले क्वेश्चन पर जा सकते हैं। नेक्स्ट का अर्थ यहाँ पर ये है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आप अगले वाले क्वेश्चन पर पहुँच जाएंगे और आगे वाले क्वेश्चन को भी आप लोग अटैम्प्ट करके नेक्स्ट करके फिर उससे आगे वाले क्वेश्चन पर पहुँच जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन के अंदर आपको ये इस प्रकार से कुछ चीज़ें दिखाई देंगी। साइड में आपको देंगे, लेफ्ट राइट हैंड की साइड में दिखेंगी। जो क्वेश्चन आपका आपने देख लिया है वो क्वेश्चन कुछ इस रंग का हो जाएगा, यानी कि इस वाइट कलर का हो जाएगा जो आपने देख लिया है। जिस क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट किया, मतलब जिन जिसका आपने आंसर दे दिया है वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। और जिन क्वेश्चन को आपने व्यू किया है, सॉरी रिव्यू आपने छोड़ा है, रिव्यू कर लिया जिस क्वेश्चन को आपने बाद में करने के लिए छोड़ा है, उसके लिए फ्लैग हो जाएगा। फ्लैग का मतलब वो ये हो गया कि ये क्वेश्चन आपको बाद में करना है, अभी इस क्वेश्चन को आपने नहीं करना है। तो इस प्रकार से आपका एग्ज़ाम जो है वो चलेगा। लास्ट आपके पास टाइमिंग शो जो है इस प्रकार से ये टाइमिंग जो है एक तरफ चलती रहेगी। टाइम कंप्लीट होते ही आपका एग्ज़ाम अपने आप सबमिट हो जाएगा। अगर किसी बच, कोई बच्चा सबमिट नहीं कर पाता है तो कोई परेशानी की बात नहीं है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, एग्ज़ाम अपने आप भी सबमिट हो जाता है, ऑटो सबमिट हो जाता है एग्ज़ाम आपका। तो इसी के साथ में जो ये देखिए आपके सामने भी है ग्रीन यानी आपने अटैम्प्ट किया, फ्लैग यानी कि ये क्वेश्चन आपको बाद में अटैम्प्ट करना है।
अब देखो स्टूडेंट्स, ये एग्ज़ाम आपका जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में अगर आपके पास टाइम पाँच मिनट बचते हैं तो टाइम वाली जो फ्लैग है, जो आपका टाइम का जो होल्ड होगा वो इस कलर का हो जाएगा, यानी ऑरेंज कलर का, और दो मिनट के दो मिनट जैसे ही बचते हैं तो आपका टाइम जो है वो रेड कलर में चलने लग जाएगा। लास्ट में आपको जो है वो रिव्यू और सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप अपने क्वेश्चन को रिव्यू और सबमिट करेंगे तो आपका क्वेश्चन पेपर जो है वो सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज ही अपनी तैयारी को मुकम्मल करके तैयारी करना शुरू कर दीजिए, एग्ज़ाम ज़्यादा दूर नहीं है। आई होप आप लोग जो हैं वो तैयारी में लग गए होंगे। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद और जय भारत। आज की क्लास अपने यहीं तक रखेंगे।